हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। बात करेंगे नाइनटीन फरवरी के फर्स्ट एडिटोरियल सेशन की। टाइटल आपको दिया है डिजिंग climb. ये आर्टिकल फाइनेंशियल आर्टिकल है तो निश्चित रूप से बहुत सारे इंपॉर्टेंट वर्ड्स यहाँ पर आपको मिलेंगे, तो पेन और नोटबुक लेकर जरूर बैठिएगा और जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें नजर आएँ वो ज़रूर से नोट करें। तो आइए स्टार्ट करें। डिजिंग climb, डिजिंग जो वर्ड है, देखो डिजी एक शब्द होता है, इसका मतलब होता है चक्कर आना, ठीक है। जब आप चक्कर आ जाते हो, आपका सर चकराता है, उसको बोलते हैं डिजी। अब यहाँ जो डिजिंग है ये बन रहा है एडजेक्टिव, क्योंकि climb यहाँ पे है नाउन, climb का मतलब चढ़ना होता है, ठीक है। तो अब ये कहना चाह रहा है कि जो इकोनॉमी climb कर रही है, इकोनॉमी जो ऊपर की ओर चल रही है, वो डिजिंग है। अब डिजिंग है तो निश्चित रूप से अस्थिरता है, ठीक है, क्योंकि चक्कर जब आते हैं व्यक्ति को तो वो अस्थिर हो जाता है, स्थिरता नहीं रहती है, डगमगाता है, तो डगमगाता हुआ climb है यूँ कह सकते हो। और वैसे डिजिंग का मतलब आप कॉम्प्लिकेटेड या डिफिकल्ट भी ले सकते हो, काफ़ी जटिल हो, काफ़ी मुश्किल हो, तो काफ़ी मुश्किल है ये सफ़र यूँ कह सकते हो, ठीक है। पूरा आर्टिकल पढ़ने पर पता लग जाएगा कि किस लिए ये आपको टाइटल दिया गया है। आगे देखिए इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन का मतलब मुद्रास्फीति होता है। Must not be allowed to pose a threat to macro economic stability. एक जो ये वर्ड दे रखा है मैक्रो इकोनॉमी, देखो एक होता है माइक्रो इकोनॉमी, एक होता है मैक्रो इकोनॉमिक। माइक्रो है वो सूक्ष्म स्तर की जो चीजें होती हैं इकोनॉमी में, उसको बोलते हैं माइक्रो इकोनॉमी, और बड़े स्तर पर, व्यापक स्तर पर देखते हो तो उसको बोलते हैं मैक्रो। तो माइक्रो का ऑपोजिट जो है वो मैक्रो होता है। तो यहाँ पे बड़े लेवल पर आप इकोनॉमिक जो चीज़ें होती हैं, इकोनॉमी के अंदर जो फैक्टर्स होते हैं उसकी चर्चा करते हैं। तो कहना क्या चाह रहा है, जो भी देखो यहाँ पे ये वाले पार्ट्स हैं आपको नजर आ रहे हैं ब्राउन कलर में, ये सब के सब सब्जेक्ट हैं, ये इसका सब्जेक्ट और ये देखो इसकी वर्ब, और must not be allowed passive voice क्योंकि बी के साथ थर्ड फॉर्म है। तो इन्फ्लेशन को अलाउ नहीं किया जाना चाहिए, मुद्रास्फीति को बिल्कुल भी अलाउ नहीं किया जाना चाहिए। किसके लिए? To pose a threat. Pose का मतलब यहाँ पे क्या है? यहाँ पे पोज से मतलब है, आ, कह सकते हो आप कोज, ठीक, कारण बनना, या फिर आप इसको प्रेजेंट भी कह सकते हो या क्रिएट भी कह सकते हो, ठीक। तो मुद्रास्फीति या महंगाई कह दीजिए इसको आम भाषा में, महंगाई जो है उसको अलाउ नहीं किया जाना चाहिए कि वो खतरा बन जाए किसके लिए, मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए। जब बड़े स्तर पर आर्थिक चीजें हैं उनमें जो स्थिरता है उसके लिए खतरा नहीं बनना चाहिए, ठीक है। तो महंगाई कहीं इतनी ना बढ़ जाए कि ये मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए खतरा बन जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इसका ट्रांसलेशन हुआ। तो इन्फ्लेशन का जो वर्ब है वो मस्ट not be allowed है। थ्रेट है, थ्रेट के साथ में टू लगता है कि खतरा है तो खतरा किसको है, उसके लिए टू का प्रयोग करेंगे, ठीक है। आगे देखिए, the latest retail inflation readings should on the face of it, on the face of it एक फ्रेज है, इसका मतलब होता है अपेरेंटली। क्या मतलब होता है? अपेरेंटली।
ये है on the face of it. Apparently का मतलब ऊपरी तौर पर देखने पर, या ऑस्टेंसिबली भी कह सकते हो, ठीक है। तो जो लेटेस्ट रिटेल इन्फ्लेशन रीडिंग है, लेटेस्ट मतलब नवीनतम, रिटेल मतलब खुदरा, इन्फ्लेशन महँगाई, रीडिंग्स का मतलब जो पठनांक कह सकते हो, जो भी रीडिंग आ रही है, जो भी सामने आंकड़े आ रहे हैं। तो जो नवीनतम खुदरा महँगाई के आंकड़े हैं, शुड अभी जुड़ा हुआ है सीधा यहाँ पे इससे, ऑफर मॉनेटरी अथॉरिटीज, मॉनेटरी मतलब मौद्रिक, अथॉरिटीज अधिकारी, उनको ऑफर करना चाहिए क्या, a fair account of comfort. Fair account का मतलब, फेयर अमाउंट का मतलब, मतलब अच्छा खासा, ठीक है। फेयर जहां पे लग गया इसका मतलब पॉजिटिव तो है ही, अमाउंट का मतलब मात्रा होती है, तो अच्छा खासा यहाँ पे, यहाँ पे राहत मिलनी चाहिए। गिवन that, given that का मतलब है इसको देखते हुए, कंसिडरिंग, गिवन यहाँ पे प्रेपोजिशन के रूप में है, इसका मतलब होता है कंसिडरिंग, ये देखते हुए कि the consumer price index rose by 4.06% in January, कि जो सीपीआई है, ये कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है, इसमें बढ़ोतरी हुई, रोज है वो राइज की सेकंड फॉर्म है, और इसका मतलब ये इंट्रांजिटिव वर्ब होती है, इसके बाद में ऑब्जेक्ट नहीं लगता है। इसमें बढ़ोतरी हुई कितनी, 4.06% तक इन जनवरी, जनवरी में। जब आप मंथ का नेम लेते हो तो इनका प्रयोग करते हैं, इसकी बजाय अगर आप डेट लिखते हैं तो एट ऑन का प्रयोग करते हैं, ठीक है। मार्किंग, मार्क करते हुए, अभी बीच में आईएनजी लग रहा है, कंटिन्यूअस एक्शन डिनोट करता है तो आईएनजी लगता है, तो ये प्रेजेंट पार्टिसिपल कहलाता है। मार्क करते हुए क्या, डिसेलरेशन। डिसेलरेशन जो है वो एक्सेलरेशन का ऑपोजिट है। एक्सेलरेशन में चीज़ें ऊपर की ओर बढ़ती हैं, इंक्रीज होता है, डिसेलरेशन में गिरती हैं, ठीक है। क्या चिन्हित करते हुए, क्या मार्क करते हुए कि जो गिरावट है किसमें, for a second straight month, second दूसरे, स्ट्रेट का सीधे, मंथ महीना, कि लगातार दूसरे महीने में टू ए सिक्सटीन मंथ लो, और कहां तक पहुंच गई है, 16 महीने के सबसे निचले स्तर पर, ठीक है। अब ये क्या कहना चाह रहे हैं फिर समझना कि जो नवीनतम रिटेल इन्फ्लेशन रीडिंग्स हैं, नवीनतम जो खुदरा महंगाई के आंकड़े हैं, उनको अगर ऊपरी तौर पर देखें तो ये ऑफर करती हैं क्या चीज़, मॉनेटरी अथॉरिटीज़ को बताती, मॉनेटरी अथॉरिटीज़ जो हैं मौद्रिक नीतियों का निर्धारण करने वाले जो अधिकारी लोग हैं उनको काफ़ी अच्छा खासा कंफर्ट देती है। कारण क्या है, क्योंकि इस बार कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जनवरी में 4.06% पर पहुंची है और इस प्रकार से यहाँ पे लगातार दूसरे महीने में 16 मंथ का लो नजर आया है। महंगाई जो है वो गिरावट आई है, 16 महीनों में इतने कम स्तर पर महंगाई नहीं रही जितनी की अब रही है जनवरी में। बात समझ में आ गई। तो यहाँ समझने वाली बातें क्या थी, देखो यहाँ एक तो ये सब्जेक्ट था आपका, इसकी वर्ब फिर should offer, should modal auxiliary है, ऑफर यहाँ पे मेन वर्ब है। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स ये सब्जेक्ट है तो रोज यहाँ पे इसकी मेन वर्ब है, ठीक है। और डेसेलरेशन का मतलब एक्सीलरेशन का ऑपोजिट है, गिरावट को बोलते हैं, रिडक्शन को बोलते हैं। Inflation appears to have cooled, inflation subject है, इसकी वर्ब अपीयर्स है। अब इन महँगाई जो है ऐसा लगता है, have cooled, cool का मतलब ऐसे ठंडा होना, लेकिन यहाँ पे है महँगाई में गिरावट आई है, ऐसा लगता है महँगाई में गिरावट आई है। After having stayed stubbornly stuck, after के बाद, हैविंग प्लस थर्ड फॉर्म का मतलब ऐसा होने के बाद। तो कब ये गिरावट आई है? तो जब स्टबर्नली का मतलब है फर्मली, दृढ़ता से। वैसे स्टबर्न का जिद्दी होता है, लेकिन यहाँ पे इसका मतलब फर्मली, दृढ़ता से। स्टक चिपकना, स्टिक की सेकंड और थर्ड फॉर्म स्टक होती है। Above the Reserve Bank of India's upper tolerance, tolerance का मतलब सहनशीलता, अबव का मतलब लेवल में जब ऊपर होता है उसके लिए अबव का प्रयोग करते हैं। तो जो आरबीआई का जो सबसे ऊपर का एक सहनशीलता का स्तर था, टॉलरेंस लेवल था, थ्रेशोल्ड का मतलब लिमिट है, ठीक है, जो एक लिमिट थी कि भाई यहाँ तक तो हम अफोर्ड कर जाएँगे, उससे आगे रहा तो थोड़ा सा प्रॉब्लम आएगी, प्रॉब्लमेटिक हो जाएगा। तो ये फर्मली कहाँ चिपका हुआ था, कहाँ स्टक हो रखा था? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो अपर टॉलरेंस था कितना, छह प्रतिशत, उससे ऊपर। फॉर सिक्स मंथ्स, छह महीनों के लिए ऐसा चला। थ्रू नवंबर, देखो थ्रू का मतलब एक तो होता है मई से होकर, मीडियम के लिए आता है कि इस माध्यम से होकर, एक थ्रू का मतलब होता है शुरुआत से लेकर अंत तक। तो पूरे नवंबर में ऐसा हुआ। हेल्प्ड बाई, हेल्प्ड बाई का मतलब इसकी सहायता किसने करी, मतलब किसके कारण ये ऐसा हुआ। एप्रिशिएबल सॉफ्टनिंग, एप्रिशिएबल का मतलब होता है सिग्निफिकेंट या फिर कंसिडरेबल। क्या मतलब होता है? सिग्निफिकेंट, या फिर इसका मतलब होता है कंसिडरेबल। ये इसके क्या हैं? सिनोनिम्स हैं, सिग्निफिकेंट या कंसिडरेबल। इनका मतलब होता है काफी ज्यादा। किसके कारण ऐसा हुआ? काफी ज्यादा जो सॉफ्टनिंग हुई, सॉफ्टनिंग का मतलब इजी हो जाना कह सकते हो या ढिलाई, अ, मतलब कम हो जाना कह सकते हो इन फूड प्राइसेस। तो खाद्य पदार्थों की जो कीमतें हैं, फूड कीमतें जो हैं, उसमें जो गिरावट आई थी और काफी ज्यादा गिरावट आई थी, उसके कारण ऐसा हुआ है ना। ये मैंने टुकड़ों में तोड़ के बताया कि एक्चुअल में कहना क्या चाहता है, फिर समझना एक बार। कुछ चीजें जो सीखने के, अखबार पढ़ने का बहुत ही आसान तरीका है। आप एक सेंटेंस पढ़ो, उस सेंटेंस में सब्जेक्ट और उसकी वर्ब निकालो, उसमें दिए गए वोकैब है वो अलग से निकालो, आपको अखबार पढ़ना बहुत आसान लगेगा। ठीक है, देखो इन्फ्लेशन है, इसकी वर्ब ये है, इन्फ्लेशन सिंगुलर है तो अपीयर्स यहाँ पे सिंगुलर वर्ब है। स्टबर्नली है, ये एडवर्ब है और इसका एडवर्ब इसलिए है क्योंकि स्टक से पहले जुड़ा हुआ है। ठीक है, एक तो ये कि जब वर्ब से पहले, एडजेक्टिव से पहले इनको मॉडिफाई करने के लिए आता है तो वो एडवर्ब कहलाता है, और L Y ending word generally adverbs होते हैं, इस दृष्टिकोण से भी आप समझ सकते हो कि एडवर्ब है। स्टबर्नली का मतलब फर्मली होता है। थ्रेशोल्ड जो शब्द है इसका मतलब लिमिट होता है। ठीक है, हैविंग प्लस थर्ड फॉर्म है, इसका मतलब ऐसा होने के बाद। तो कह रहा है inflation appears to have cooled, महँगाई ऐसा लगता है कि उसमें गिरावट आई है। कह रहा है ना कि 4.06 प्रतिशत तक ये कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स बढ़ी, 16 महीने के सबसे निचले स्तर पर महँगाई पहुँच, महँगाई पहुँच गई है ना। तो ये कह रहा है महँगाई में जो गिरावट आई है वो क्यों आई है, ऐसा लगता है इसलिए आई है। ये कब आई है, इसके बाद आई है। किसके बाद? पहले तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो अपर टॉलरेंस लेवल था ना उससे भी ऊपर थी, मतलब 6% इसका एक थ्रेशोल्ड बना रखा था, एक लिमिट बना रखी थी कि 6% से ऊपर महँगाई नहीं जानी चाहिए, लेकिन 6% से भी ऊपर महँगाई रही, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे महँगाई में गिरावट देखने को मिली है, ठीक है। और ये हुआ क्यों है, क्या कारण रहा महँगाई कम होने का? तो उसका कारण ये रहा कि इसको हेल्प मिली है इस चीज़ से कि यहाँ पे काफ़ी बड़ी मात्रा में काफ़ी ज़्यादा फूड प्राइसेस में गिरावट आई है, उस कारण। सॉफ्टनिंग जो है सॉफ्ट होने का प्रोसेस है, सॉफ्टनिंग बोलते हैं, सॉफ्टनिंग नहीं बोलते, टी यहाँ पे म्यूट रहता है, ठीक है। आगे देखें, देखिए स्पेसिफिकली ये एडवर्ब है भाई, क्योंकि एल वाई एंडिंग एक तो, और दूसरा किसी सेंटेंस के शुरुआत में आ रहा है तो सेंटेंस को मॉडिफाई करने वाला जो शब्द होता है वो एडवर्ब होता है। तो स्पेसिफिकली विशेष तौर पर the consumer food price index, ये जो कंज्यूमर फूड प्राइस इंडेक्स है ये सूचकांक है, ठीक है। ये कुछ इंडेक्सेस होती हैं, इसमें इंडिसेस होते हैं। इसमें क्या होता है कि आपको पूरे अलग-अलग कैटेगरी वाइज आपको आंकड़े मिल जाते हैं, रीडिंग्स मिल जाती हैं कि कहाँ कितनी प्रोग्रेस है, कहाँ कितनी मतलब नीचे की ओर चीज़ें चल रही है, वो सब मिल जाएगा आपको। तो विशेष तौर पर कंज्यूमर फूड प्राइस इंडेक्स है, रिफ्लेक्टेड, रिफ्लेक्ट का मतलब दर्शाना होता है, डिस्प्ले करना होता है, रिवील करना होता है। तो इसने क्या किया, रिवील किया, रिफ्लेक्ट किया, क्या, अगेन, गेन का मतलब बढ़ोतरी, गेन का मतलब वैसे लाभ होता है, प्राप्त करना भी होता है, ठीक है। बढ़ोतरी किसमें, of a mere 1.89% last month. Mere का मतलब होता है भाई ओनली, केवल 1.89% पिछले महीने यहाँ पे उसमें बढ़ोतरी देखने को मिली। कारण क्या था, एज वेजिटेबल प्राइसेस, क्योंकि जो सब्जियों की कीमतें थी, सो अ डिसइन्फ्लेशन, इस सब्जी की कीमत ने डिसइन्फ्लेशन देखा। देखो डिसइन्फ्लेशन इन्फ्लेशन का ऑपोजिट है, पहली बात तो इन्फ्लेशन का महँगाई है तो डिसइन्फ्लेशन महँगाई में गिरावट, कितना, 15.8% का। एंड सीरियल प्राइसेस मतलब अनाज होता है, ग्रेन होता है, और अनाज की कीमतों में कितना हुआ, ईज्ड, ईज्ड मतलब सॉफन हुआ, वो था ना S O F T E N soften, ये इसी को देखो, इसमें भी गिरावट आई कंसिडरेबली मतलब सिग्निफिकेंटली, काफी ज्यादा आई। फॉर ए सेकेंड मंथ, दूसरे महीने में, in the wake of, in the wake of का मतलब फॉलोइंग, किसके चलते आई, किस कारण से आई, है ना। गिरावट आई kharif crop arrivals, kharif crop arrivals का मतलब खरीफ क्रॉप आ गई, है ना, खरीफ फसल का समय आ गया, इस कारण से गिरावट आई। फिर समझना, मतलब ये खरीफ की फसल के कारण ये गिरावट यहाँ पे दर्ज की गई। फिर समझना, विशेष तौर पर जो कंज्यूमर फूड प्राइस इंडेक्स है इसने रिफ्लेक्ट किया, ये सब्जेक्ट था, रिफ्लेक्ट इसकी वर्ब थी, क्या, कंज्यूमर फूड प्राइस इंडेक्स में केवल 1.89% की बढ़ोतरी देखने को मिली पिछले महीने। कारण था क्योंकि जो वेजिटेबल प्राइसेस थी, जो सब्जियों की कीमतें थी, इसका सब वर्ब ये है, इसने 15.8% का डिसइन्फ्लेशन देखा, मतलब महंगाई में गिरावट देखने को मिली। और अनाज की कीमतें हैं वो भी कम हुई और काफ़ी ज़्यादा कम हुई, ठीक है। तो सीरियल प्राइसेस जो हैं ये भी सब्जेक्ट है भाई, इसकी वर्ब ईज्ड है, कंसिडरेबली एडवर्ब है। दूसरे महीने में ऐसा देखने को मिला और किस कारण से? खरीफ क्रॉप के अराइवल्स के कारण। द आरबीआई, आरबीआई से पहले द लगता है। In its monetary policy, its यहाँ पॉजिटिव एडजेक्टिव आरबीआई के लिए, तो आरबीआई ने अपनी मॉनेटरी पॉलिसी में, monetary policy statement this month, इस महीने मॉनेटरी पॉलिसी स्टेटमेंट, मौद्रिक नीति संबंधी स्टेटमेंट जो आरबीआई ने दिया उसमें साइटेड हवाला दिया, कहा आरबीआई सब्जेक्ट साइटेड इसकी वर्ब, क्या कहा? The bumper kharif crop, bumper मतलब काफी ज्यादा, काफी बड़ी मात्रा में जो खरीफ की फसल हुई है। राइजिंग प्रोस्पेक्ट्स, प्रोस्पेक्ट मतलब पॉसिबिलिटी, संभावना, राइजिंग मतलब बढ़ती हुई, बढ़ती हुई संभावना किसकी? गुड रबी हार्वेस्ट, मतलब काफी अच्छी खासी रबी की फसल जो है उसमें जो काफी अच्छी संभावना है, ठीक है। Larger winter arrivals of key vegetables, key का मतलब महत्वपूर्ण वेजिटेबल सब्जियां, लार्जर बड़ी मात्रा में, है ना, ये डिग्री कंपैरेटिव इसलिए कि पिछले पहले की तुलना में अधिक अच्छा, तो अधिक बेहतर यहाँ पे विंटर अराइवल्स, सर्दियों का जो अराइवल मतलब winter arrivals of key vegetables, सब सर्दियों के अंदर अच्छी खासी सब्जियां यहाँ पे हुई। Softer egg and poultry demand, softer मतलब कम, ठीक है, सॉफ्टर का मतलब थोड़ा धीमा पड़ गया, कम पड़ गया, क्या डिमांड, मतलब अंडों की डिमांड कम होगी, पोल्ट्री की डिमांड, पोल्ट्री मतलब मुर्गे कह सकते हो, है ना, आ, मुर्गियों की डिमांड कम हो गई। ऑन एवियन फ्लू फियर्स, किस कारण से? एवियन का मतलब होता है रिलेटेड टू बर्ड, ये काफी बार आपको वन वर्ड में पूछ लेते हैं। एवियन का मतलब क्या है? पक्षियों से संबंधित फ्लू, तो ये है बर्ड फ्लू, ये मान लो। फियर्स मतलब डर, इसके कारण एग और पोल्ट्री की सप्लाई कम हुई। एज फैक्टर्स, तो ये साइटेड मतलब इन्होंने हवाला दिया आरबीआई ने किस रूप में कि ये जो बताए हैं ना कारण कि इस कारण से महंगाई में गिरावट आई है, तो ये कुछ फैक्टर्स हैं that augured well. Augur well का मतलब होता है अच्छे संकेत देना, शुभ संकेत देना। तो ये कुछ कारण हैं जो अच्छे संकेत थे फॉर द मंथ्स अहेड, आने वाले महीनों के लिए। अहेड का मतलब आगे आने वाले महीने। तो देखो बहुत सिंपल तरीके से अगर समझे ना सब्जेक्ट इसको, सेंटेंस को, तो ये आरबीआई है, ये इसकी वर्ब है, तो आरबीआई ने हवाला दिया और ये बीच में जो कुछ भी आया था ना उन फैक्टर्स का हवाला दिया जिन्होंने, अब that factors के लिए है, फैक्टर्स को देखकर ये वर्ब है, ठीक है। तो ये फैक्टर्स जो थे इन्होंने अच्छा संकेत दिया किसके लिए, आगे आने वाले महीनों के लिए। बीच में दे रखे हैं फैक्टर्स कि किस कारण महंगाई में गिरावट आई है। एक तो काफ़ी अच्छी खासी खरीफ क्रॉप हुई, दूसरा यहाँ पे राइजिंग बीच में सीधा आईएनजी फॉर्म लगा है, ठीक है, तो ये कह रहा है बढ़ती हुई संभावना किसकी, अच्छे रबी हार्वेस्ट की, कि रबी की फसल भी अच्छी होगी, ये संभावना भी हो गई। एक यहाँ पे जो मुख्य सब्जियाँ थी उसमें सर्दियों में काफ़ी अच्छी खासी सब्जियाँ हुई। फिर दूसरी बात यहाँ पे बर्ड फ्लू के डर के कारण एग और पोल्ट्री की डिमांड कम हुई। इन सब के चलते अच्छी संभावना, अच्छा मतलब भविष्य शुभ संकेत है आने वाले महीनों के लिए। आगे कह रहा है but the central bank was mindful. Mindful का मतलब होता है सजग होना, सचेत होना, कॉन्शियस होना, इसमें ऑफ लगता है। लेकिन सेंट्रल बैंक ये आरबीआई के लिए है, ये इसको देखकर वर्ब है, ये सचेत था। द रिस्क टू, खतरों को लेकर भी, मतलब इसको ये भी जानकारी थी, इसको अवेयरनेस थी किसकी, खतरे भी हैं कुछ, स्पेशली विशेष करके विद रिगार्ड टू, इसका मतलब होता है इन रेस्पेक्ट ऑफ, ठीक है, के संबंध में, किस संबंध में खतरे, फूड कॉस्ट, खाद्य जो पदार्थ हैं उनकी कीमतों को लेकर, वेयर द लेटेस्ट डेटा, जहाँ पर जो नवीनतम आंकड़े हैं, had brought to the fore, ये ब्रिंग टू द फोर की थर्ड फॉर्म है, हेड के साथ थर्ड फॉर्म है। ब्रिंग टू द फोर का मतलब होता है एम्फसाइज करना, जहाँ पर जो खाद्य कीमतें हैं उसने जोड़ दिया किस बात पर, कंसर्न्स, चिंताओं पर, over the prices of pulses and edible oils. और चिंताएँ किसको लेकर, prices of pulses and edible oils. Edible मतलब खाद्य, ऑयल्स का मतलब पता ही है, प्राइसेस ऑफ पल्सेज का मतलब है दालों की कीमतें, पल्स का मतलब दाल, है ना। तो दाल की जो कीमतें हैं और खाद्य तेल है उसकी कीमतें हैं, उस पर यहाँ पे जोर दिया, ठीक है। तो कह रहा लेकिन जो केंद्रीय बैंक है, आरबीआई है, इसको खतरों के बारे में भी अवेयरनेस थी, विशेष करके खाद्य कीमतें के बारे में, जहाँ पर जो नवीनतम आंकड़े हैं, जो भी नए नए आंकड़े आए हैं, उन्होंने जोर दिया हुआ है इन चिंताओं को लेकर कि यहाँ पे एडिबल ऑयल और तेल, दालों, दाल की कीमतें हैं वो बढ़ेंगी, इनको यहाँ पे हाईलाइट किया गया है। तो सेंट्रल बैंक को देखकर वॉज है, लेटेस्ट डेटा के बाद में हेड है, ठीक है, ये सब सब्जेक्ट और वर्ब है। While inflation in pulses and products was at 13.4%, अब ये वाइल से स्टार्ट है क्लोज, तो यद्यपि इन्फ्लेशन जो महँगाई है किसमें, दालों में और प्रोडक्ट्स में, वॉज ये महँगाई वॉज इसको देखकर है, वो 13.4% पर थी। दैट फॉर ऑयल्स, अब ये दैट फिर से महँगाई के लिए है, और वो महँगाई जो है ऑयल्स और फैट्स के लिए वो कहाँ तक रही, स्टूड स्टैंड की सेकंड फॉर्म है, ये खड़ी रही, ये रही कितनी, 19.7% तक, ठीक है। तो कह रहे यद्यपि जो महँगाई है पल्सेज और प्रोडक्ट्स के लिए वो तो 13.4% रही, देखो आंकड़े हैं, ज़्यादा कोई डिफिकल्ट सेंटेंस नहीं, थोड़ा ध्यान से पढ़ोगे तो। जबकि ऑयल्स और फैट्स, फैट्स का मतलब वसा, जो भी चिकनाई युक्त पदार्थ होते हैं उसको फैट बोलते हैं, तो ये सब जो चीज़ें हैं इसमें महँगाई 19.7% पर रही, ठीक है। तो कह रहा है एग्स एंड मीट, तो देखो यहाँ पे एक तरफ तो क्या है ये चीज़, दूसरी तरफ क्या है ये चीज़, इसलिए वाइल का प्रयोग है। फिर कह रहा है eggs and meat and fish, अंडे, मांस, मछली, two other key sources of protein. अब ये दो और eggs and meat and fish, अब ये दो अन्य की सोर्सेज ऑफ प्रोटीन है। की का मतलब महत्वपूर्ण, सोर्सेज मतलब स्रोत, प्रोटीन का मतलब क्या हो गया, प्रोटीन पता ही आपको। तो ये प्रोटीन के दो मुख्य स्रोत हो रहे हैं, एग है, मीट एंड फिश है, ठीक है। बोथ पोस्टेड, ये दोनों ही जो हैं इन्होंने पोस्ट किया डबल डिजिट रेट्स, पोस्ट का मतलब यहाँ पे दर्शाया डबल डिजिट दहाई के अंक आंकड़े में 12.9 परसेंट, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है, ये यहाँ पे दर्शाया इन्होंने। रेस्पेक्टिवली क्रमशः विद फ्राइड, क्रमशः जो पहले आया उसके संबंध पहले से है, बाद वाले का संबंध बाद वाले से है। फिर कह रहा है with price gains in the former barely registering, former का मतलब पहले वाला, फॉर्मर से पहले दे लगता है। तो एग्स की बात कर रहा है, एग्स में जो प्राइस गेन्स हैं, जो कीमतों में वृद्धि है, बेयरली रजिस्टरिंग, बेयरली मतलब मुश्किल से ही रजिस्टर कर रहा है, एनी टेलिंग इंपैक्ट, टेलिंग का मतलब जोरदार ढंग से, इंपैक्ट का मतलब प्रभाव, from the avian flu outbreak, ठीक है। इंपैक्ट किससे, एवियन फ्लू आउटब्रेक से। एवियन का मतलब बर्ड, फ्लू बताइए, आउटब्रेक का मतलब कोई बीमारी का अचानक से फैलना होता है उसको आउटब्रेक बोलते हैं, ठीक है। जैसे कोविड आउटब्रेक हुआ था तो अचानक बीमारी का फैलना या हिंसा का भड़कना आउटब्रेक कहलाता है। तो फिर समझना, एग्स एंड मीट एंड फिश दो कैटेगरी है, एक तो एग है, एक मीट एंड फिश की कैटेगरी है। ये दोनों अन्य जो दो सोर्सेज हैं, महत्वपूर्ण सोर्सेज हैं प्रोटीन के, दोनों ने ही डबल डिजिट रेट्स यहाँ पे दिखाई, इतनी इतनी, ठीक है। एग्स की ये है, मीट एंड फिश की इतनी है क्रमशः। इसमें प्राइस गेन्स देखने को मिला फॉर्मर, फॉर्मर का मतलब एग्स में, और इसमें कह रहा है कि ये जो प्राइस गेन हुआ, ये जो कीमतों में बढ़ोतरी हुई, तो इसने कोई ज़्यादा कोई बड़ा प्रभाव नहीं दिखाया एवियन फ्लू आउटब्रेक का, ठीक है। मतलब बर्ड फ्लू आउटब्रेक हुआ उसके कारण ज़्यादा कोई प्रभाव यहाँ पे देखने को इसका नहीं मिला जो प्राइस गेन हुई उसमें। नाउ अब with the favourable base effect beginning to wane, wane का मतलब होता है गिरावट आना, ड्विंडल कह सकते हो, रिडक्शन कह सकते हो, रिड्यूस होना कह सकते हो। बेस इफेक्ट क्या होता है, जैसे आप पिछले साल की तुलना में अभी कितना आपने मतलब ज़्यादा गेन किया है या कम गेन किया है इन्फ्लेशन में, उसे आप बेस इफेक्ट कहते हो। मतलब आप कॉरस्पॉन्डिंग ईयर को देखते हो, ठीक है, पिछले साल इसी महीने में क्या था, अभी उसी के आधार पर इस बार कितना हुआ है ना, उसको बोलते हैं बेस इफेक्ट। तो कह रहा है अब फेवरेबल बेस इफेक्ट जो है उसकी शुरुआत हो गई है, कम होने लग गया है। बेस इफेक्ट जो है कम होने लगा, फेवरेबल का मतलब जो पक्ष में था, जो पॉजिटिव था, वो बेस इफेक्ट जो धीरे धीरे कम होने लग गया। उसी के साथ अब कह रहे हैं inflation moderated by more than hundred basis points in February 2020। अब ये हाइफन देके समझाया गया है कि कौन सी बात ये ऊपर बेस इफेक्ट में गिरावट की बात कैसे कर रहा है। तो महँगाई जो है मॉडरेट हुई, मॉडरेट का संतुलित होना, अब यहाँ पे संतुलित होने का मतलब महँगाई कम हुई, कितनी, 100 बेसिस पॉइंट से ज़्यादा तक, बाई का मतलब तक, और more than 100 basis points, तो 100 बेसिस पॉइंट्स हैं वहाँ, उससे कहीं थोड़ा ज़्यादा तक यहाँ मॉडरेट हुई। कब की बात है? फरवरी 2020 की, और कहाँ तक पहुंची? 6.58% before slowing to 5.84% in March. ठीक है, जबकि मार्च में कितना हो गया? मार्च में इतना हो गया। ये फरवरी का है, ये मार्च का है। The outlook is far from reassuring. फिर भी क्या है, ये कह रहा है कि आउटलुक जो है, मतलब आउटलुक का मतलब कहते हो, अ, वैसे तो दृष्टिकोण होता है, ठीक है, एटीट्यूड कह सकते हो, स्टैंड पॉइंट कह सकते हो, व्यू पॉइंट, लेकिन यहाँ पे इसका मतलब है संभावना, प्रोस्पेक्ट। तो संभावना जो है इज फार फ्रॉम रीअश्योरिंग, वो अभी भी काफ़ी दूर है। रीअश्योरिंग का मतलब आश्वस्त नहीं कर पा रही है, फिर प्रॉमिसिंग नहीं है। आप ये कहो कि सब कुछ ऑप्टिमिस्टिक होगा, सब कुछ बेहतर होगा, ब्राइट होगा, वो ज़रूरी नहीं है अभी, ठीक है, क्योंकि ये कह रहा है कि बेस इफेक्ट जो है वो अब धीरे-धीरे गिरना स्टार्ट हो गया है। ठीक, बीच में समझाया कि फरवरी में महंगाई थी six point eight, uh, five eight percent, फिर कह रहा मार्च में थी 5.84%, अब क्या गिरावट आनी शुरू हो गई। इसलिए यहाँ पे क्या है, इसी चीज़ के साथ ये विद दे रखा था, इसी चीज़ के साथ जो आउटलुक है, पॉसिबिलिटी है, प्रोस्पेक्ट है, वो रीअश्योरिंग नहीं है, उससे काफ़ी दूर है। अब particular worry is the trend, trend को देखकर इज है। पर्टिकुलर वरी का मतलब विशेष चिंता, तो विशेष चिंता किस बात की है? इस रुझान की, इस चलन की, इस ट्रेंड की, इन इनपुट कॉस्ट। और ट्रेंड किसका? इनपुट कॉस्ट का। इनपुट कॉस्ट का मतलब कोई भी लागत, जो भी कोई आप प्रोडक्शन है आपका, उसमें पहले जो लागत लगाते हो, पहले जो कीमत लगाते हो, उसको इनपुट कॉस्ट बोलते हैं। In, input cost for multiple sectors, multiple का मतलब अनेकों सेक्टर्स पता ही है। In the real economy, real economy किसको बोलते हैं? रियल इकोनॉमी में गुड्स एंड सर्विसेज आती हैं। रियल इकोनॉमी में स्टॉक मार्केट, मार्केटिंग या बैंकिंग ये सब नहीं आते हैं। तो हम जो उपभोक्ता जिस पर आश्रित हैं, जो हमारे फंडामेंटल नीड्स हैं, वो सारी रियल इकोनॉमी में आती हैं, ठीक है। तो कह रहा है कि जो मुख्य चिंता का विषय है वो है इनपुट कॉस्ट, किसके लिए? अनेकों सेक्टर्स है रियल इकोनॉमी में उनमें, और उन सेक्टर्स में शामिल है मैन्युफैक्चरिंग का सेक्टर भी, निर्माण क्षेत्र है ना, वो भी शामिल है, इंक्लूडिंग यहाँ पे काम करेगा प्रेपोजिशन का, ठीक है। तो कह रहा है कि रियल इकोनॉमी में जो मल्टीपल सेक्टर्स हैं जिसमें कि मैन्युफैक्चरिंग भी शामिल है, उसमें इनपुट कॉस्ट जो है, उसमें जो ट्रेंड बना हुआ है इनपुट कॉस्ट का, वो एक मुख्य चिंता का विषय है। From automobile manufacturer to builders, तो कह रहा है ऑटोमोबाइल निर्माण क्षेत्र जो है निर्माण करता है उनसे लेकर बिल्डर्स तक। राइजिंग रॉ मटेरियल कॉस्ट, इसमें क्या है, रॉ मटेरियल जो कच्चा सामान है, जैसे ना इनपुट कॉस्ट बताया था, इनपुट कॉस्ट का मतलब यही है कि आप कच्चा सामान खरीदते हो पहले कोई प्रोडक्ट बनाने के लिए, उसकी जो लागत कीमत है उसकी बात थी। तो राइजिंग बढ़ती हुई प्रेजेंट पार्टिसिपल है, रॉ मटेरियल कॉस्ट कच्चे सामान की कीमतें, आर बिगिनिंग टू फोर्स, ये शुरू, शुरू हो रहा है इससे क्या, फोर्स देम कि ये उन्हें बाध्य कर रही है to pass on the impact, कि ये प्रभाव पड़ेगा किस पर, एंड कंज्यूमर्स पर भी। भी लागत कीमत बढ़ेगी तो एंड कंज्यूमर का मतलब ये हो गया, जैसे आपने कोई कच्चा सामान खरीदा, ठीक है, आपने फिर वो प्रोडक्ट इंटरमीडिएरी प्रोडक्ट लगाया, फिर आपने एंड कंज्यूमर तक पहुंचाया, भी कोई कच्चा सामान खरीदा, आपने कोई सामान बनाया, इसको हम तक पहुंचाया, तो अगर इसकी कीमत बढ़ेगी तो यहाँ पे हमारे पास जो हमें कीमत पे करनी पड़ेगी वो ज़्यादा आएगी, लागत कीमत बढ़ेगी, यही बात है। पास ऑन का मतलब है यहाँ से गुजर के ये प्रभाव यहाँ तक पहुँचेगा, ये है पास ऑन, इम्पैक्ट का प्रभाव टू द एंड कंज्यूमर, ठीक है, एंड कंज्यूमर हम लोग। And this at a time, और वो भी इस समय जब demand is still to gain, demand is still to gain मतलब डिमांड को अभी भी क्या है, गेन करना है, या स्टिल की जगह येट आना चाहिए, ठीक है ना, स्टिल गलत है, ये येट आना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे स्टिल तो है वो इवन नाउ का सेंस देता है, जबकि ये कहना चाहता है कि अभी तक ये हुआ नहीं है, ठीक है। तो डिमांड है अभी भी, इसको क्या करना है, गेन करना है, प्राप्त करना है। अ फर्म फुटिंग, फर्म का मतलब दृढ़, फुटिंग का मतलब बेस, एक आधार, एक मजबूत आधार नहीं है अभी भी, इसका मजबूत आधार भी प्राप्त करना बाकी है। फिर समझना, तो कह रहा है कि यहाँ से लेकर यहाँ तक, कहाँ से लेकर, ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर से लेकर बिल्डर्स तक, जो बढ़ती हुई रॉ मटेरियल कॉस्ट हैं, ठीक है, वो अभी इनको फोर्स कर रही हैं। जो बढ़ती हुई रॉ मटेरियल कॉस्ट हैं, कच्चे सामान की कीमतों में जो बढ़ोतरी हो रही है, उसके कारण क्या है, एंड कंज्यूमर्स पर प्रभाव पड़ रहा है, ठीक है, फोर्स कर रहा है, और वो भी उस समय जब डिमांड अभी पूरे सही स्तर पे नहीं आई है, मांग क्षेत्र जो है अभी भी सुस्त पड़ा हुआ है, धीमा पड़ा हुआ है। The latest I H S Markit India manufacturing purchasing managers index P M I, ज़्यादा कुछ नहीं है, इतना बड़ा वाक्य न पढ़ के इसको इतना पी एम आई पढ़ लो। ये जो है, है ना, इंडेक्स की बात है, ये इशारा करती है, पॉइंट टू करती है, पी एम आई को देखकर पॉइंट्स दे रखा है, सिंगुलर वर्ब है, पॉइंट टू का इशारा करना, ये इशारा करता है the sharpest increase in purchasing cost, कि परचेजिंग कॉस्ट में सबसे ज़्यादा बढ़ोतरी है। परचेजिंग कॉस्ट का मतलब जो भी आप खरीदारी कर रहे हो, लागत कीमत, कच्चे सामान की कीमत लग रही है, उसमें सबसे ज़्यादा बढ़ोतरी देखने को मिली है। For more than two years, दो सालों से अधिक समय हो गया, as a lingering supply side squeeze. कारण क्या है इसका? कारण है कि सप्लाई जो साइड है, जो आपूर्ति क्षेत्र है, वो काफ़ी धीमा पड़ा हुआ है। लिंगरिंग का मतलब स्लो, ठीक है, और लिंगरिंग का यूँ भी कह सकते हो कि, आ, काफ़ी लंबे समय से ऐसा चल रहा है, प्रोलॉन्ग्ड है। स्क्वीज का मतलब ऐसे निचोड़ना होता है, यहाँ पे स्क्वीज का मतलब वो सप्लाई क्षेत्र जो है वह काफ़ी सुस्त पड़ा हुआ है, काफ़ी धीमा पड़ा हुआ है। फेंड इन्फ्लेमेटरी इन, इन्फ्लेशनरी, फैन का मतलब होता है यहाँ पे इंसाइट करना, एनकरेज करना, ठीक है, पुश करना, उत्प्रेरित करना, ट्रिगर करना कह सकते हो। इसने क्या कर दिया है, ट्रिगर कर दिया है इन्फ्लेशनरी प्रेशर्स, जो महंगाई का दबाव है उसको। एंड मैन्युफैक्चरर्स, और इस कारण निर्माणकर्ता जो हैं उन्होंने क्या कर दिया है, अपने प्रोडक्ट की प्राइसेस को बढ़ा दिया है। एट द फास्टेस्ट पेस, काफ़ी तेज़ गति, सबसे तेज़ गति से, फास्टेस्ट डिग्री सुपरलेटिव पेस का मतलब गति नाउन है, इन ओवर ए ईयर, एक साल के दौरान, ओवर का मतलब यहाँ पे ड्यूरिंग है।
तो कह रहा है कि ये जो पीएमआई है ना, ये जो एक इंडेक्स है, ये यहाँ पे इशारा करती है कि सबसे तेज गति से यहाँ पे परचेजिंग कॉस्ट बढ़ रही है, दो साल से ज़्यादा टाइम हो गया, ठीक है। कारण क्या है? कारण है कि जो सप्लाई क्षेत्र है उसमें काफ़ी ज़्यादा गिरावट है और सप्लाई क्षेत्र की जो गिरावट है उस कारण से इन्फ्लेशनरी प्रेशर को इसने क्या कर दिया है, ट्रिगर कर दिया है, बढ़ा दिया है, ठीक है। महँगाई का दबाव बढ़ा दिया है और मैन्युफैक्चरर्स ने अपनी प्रोडक्ट प्राइसेस को रेज कर दिया है। रेज जो है वो ट्रांजिटिव वर्ब होती है। राइज और रेज में डिफरेंस याद रखें, राइज के बाद में ऑब्जेक्ट नहीं लगता है, इसके बाद ऑब्जेक्ट लगता है, ये ट्रांजिटिव वर्ब है, वो इनट्रांजिटिव वर्ब होती है। तो इन्होंने प्रोडक्ट प्राइस को बढ़ा दिया है सबसे तेज गति से पिछले एक साल में। Add to the mix, add to the mix जहां जुड़ती है ये फ्रेज, इसका मतलब जो बात आप कह रहे हो उसमें ये बात भी जोड़ लीजिए, ठीक है। जो बात कंटिन्यूअसली आप बात कर रहे हो जिस विषय में, उसके अंदर ये बात भी जोड़ रहे हैं। तो इसमें देखो एक बात और जोड़ी है उसने, the unrelenting and dizzy dizzying climb. Unrelenting का मतलब कंटिन्यूअस, जो ना बिना रुके, अनवरत। डिजिंग climb बताया था, कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लिकेटेड है, डिफिकल्ट है, जो climb है ट्रांसपोर्टेशन फ्यूल प्राइसेस। तो कह रहा है कि इस बात में एक बात और जोड़ लो कि लगातार और जो ये एक डिफिकल्ट बढ़ोतरी हो रही है ट्रांसपोर्टेशन फ्यूल प्राइसेस में, जो परिवहन क्षेत्र में जो फ्यूल प्राइसेस है, ईंधन की कीमतें हैं, उसमें बढ़ रही है, to newer and newer record high, और काफ़ी नए नए रिकॉर्ड स्थापित कर रही है। महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, पेट्रोल की कीमतें देखो कहाँ पहुँच गई है, डीजल की कीमतें कहाँ पहुँच गई है, है ना। तो ये सब है ना लगातार नई नई हाइट्स प्राप्त कर रही है इन रिसेंट डेज, हाल ही के दिनों में। And the outlook for inflation becomes distinctly darker. जो आउटलुक है, जो संभावना है इन्फ्लेशन महंगाई की, बिकम्स डिस्टिंक्टली डार्कर, वो मतलब काफ़ी स्पष्ट रूप से यहाँ पे अंधकार में नजर आ रही है। डार्कर का मतलब यूं कह दो कि निराशाजनक है। इन्फ्लेशन के आउटलुक का मतलब है कि कहीं महंगाई गिरावट आएगी, ऐसी संभावना नजर नहीं आ रही है अब, ठीक है। डिस्टिंक्टली एडवर्ब है, डार्कर यहाँ पे एडजेक्टिव का काम कर रहा है, डिग्री कंपैरेटिव इसलिए लगा रहा है क्योंकि अब धीरे धीरे ये क्या डार्क होता जा रहा है, निराशाजनक होता जा रहा है। Diesel the main fuel for freight carriage, freight का मतलब जो माल होता है उसको बोलते हैं, कैरिज का ढुलाई को बोलते हैं, माल लेकर जाने वाली गाड़ियां हैं उसको फ्रेट कैरिज कह सकते हो। तो डीजल जो मुख्य फ्यूल है किसके लिए, जो मालगाड़ी होती है उसके लिए, has now exceeded 80 rupees per litre. अब ये इससे आगे बढ़ गया है। एक्सीड का मतलब से अधिक हो जाना, मोर देन के अर्थ में आता है। तो 80 रुपये प्रति लीटर से ज़्यादा इसकी कीमत हो गई है। एंड इज बाउंड, और ये यहाँ पे सर्टेन है, बाउंड है, निश्चित है, to feed into prices. Feed into का मतलब होता है कंट्रीब्यूट करना। क्या मतलब होता है? कंट्रीब्यूट करना, ठीक है। तो डीजल जो है वो मुख्य फ्यूल है फ्रेट कैरीज का, और अब ये एक्सीड हो गया है, 80 रुपये प्रति लीटर से अधिक पहुंच गया है, और अब ये निश्चित है कि ये कीमतें जो है ना, मतलब अब डीजल की कीमत बढ़ गई तो निश्चित रूप से ये कंट्रीब्यूट करेगा ऑलमोस्ट एवरीथिंग, हर एक चीज़ की कीमत बढ़ेगी। बीइंग ट्रांसपोर्टेड अक्रॉस डिस्टेंसेज, जो भी ट्रांसपोर्ट किया जाता है दूरी, काफ़ी दूरी से, ठीक है भाई। कोई भी सामान अगर आपके पास पहुंच रहा है कहीं, जैसे फ्रूट है, सब्जियां हैं, दूर से अगर आ रही हैं, तो अगर डीजल की कीमत बढ़ गई है तो जो सब्जियां लेकर आएगा, फ्रूट लेकर आएगा, कोई भी सामान आपको लेके आएगा बेचने के लिए आपको देगा, तो आप भी कीमत बढ़ा के लोगे उसकी। वही चीज़ है कि अगर डीजल की कीमत बढ़ती है तो इन सब चीज़ों की कीमत बढ़ती है। From fresh produce to intermediate and finished industrial goods. अब बताया है इसने कि सभी में कीमतें कैसे बढ़ेगी। फ्रेश प्रोड्यूस, फ्रेश प्रोड्यूस का मतलब जैसे मान लो फसल है, है ना, जैसे मान लीजिए खेत से आपने हार्वेस्टिंग की है, फसल कटाई की है, वहाँ से स्टार्ट कर दो, जो भी आपने उगाया है वहाँ से स्टार्ट कर दो। फिर इंटरमीडिएट, जैसे मैं एक एग्जांपल दूं आपको कि कोई सब्जी है, सब्जी पहले आपने जैसे, आ, टमाटर लेके आ गए, आलू लेकर आ गए, तो ये तो है फ्रेश प्रोड्यूस। आपको सब्जी बनानी है, सब्जी आपका होटल का व्यवसाय है, आपको सब्जी बेचनी है, तो इंटरमीडिएट प्रोड्यूस ये होगा कि आपको नमक खरीदना पड़ेगा, मिर्च खरीदनी पड़ेगी, अ, अदरक आपको चाहिए, मतलब सब जीरा चाहिएगा, अमचूर चाहिएगा, मतलब मसाले, तमाम प्रकार के मसाले जो जो गिरते हैं उसमें वो सब चाहिए, वो इंटरमीडिएट प्रोड्यूस है। और फिनिश्ड प्रोड्यूस का मतलब ये है कि फिर आपने सब्जी तैयार कर ली, भी कच्चा, कच्ची सब्जी लेके आए, उसको पकाने के लिए आपने जो भी उसको सामान चाहिए था, एडिशनल चीज़ें चाहिए थी, वो खरीदी आपने, वो इंटरमीडिएट प्रोड्यूस है। फिर सब्जी बनाई और उसको बेच दिया, इन सब की कीमतों में बढ़ोतरी होगी। अब कह रहा है with banks still flush with liquidity, flush with का मतलब है काफ़ी प्रचुर मात्रा में होना। बैंक्स अभी भी लिक्विडिटी काफ़ी ज़्यादा है, कहें कि कैश काफ़ी ज़्यादा है, फ्लश विद है इससे, बैंक्स के पास कैश काफ़ी ज़्यादा है। Policy makers need to maintain a strict vigil, तो पॉलिसी मेकर्स नीति निर्माता जो लोग हैं उनको ज़रूरत है, ये जो, अ, सब्जेक्ट है ये इसकी वर्ब है, इसको ज़रूरत है to maintain a strict vigil. Vigil का मतलब होता है वॉचफुलनेस, सतर्कता, ठीक है। इनको ज़रूरत है वॉचफुलनेस को मेंटेन करने की, मतलब जो निगरानी है वो बनाए रखो, सावधानी बनाए रखो। टू कीप इन्फ्लेशन, किस चीज़ के लिए, to keep from, keep from का मतलब रोकना, महंगाई को रोकने के लिए, किस चीज़ से, रीसर्जिंग, फिर से बढ़ने से, री का मतलब पुनः, सर्ज का मतलब अचानक से उछाल आता है उसको बोलते हैं, तो फिर से महंगाई को बढ़ने से रोकें। एंड पोजिंग ए थ्रेट, और किससे रोकें कि खतरा ना बन जाए, किसके लिए, मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी जो ऊपर दे रखा था आपको, व्यापक स्तर की, बड़े स्तर की जो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है, स्थिरता है, उसके लिए कहीं खतरा पैदा ना कर दे, उससे बचा, उस, उसको रोकें। कीप फ्रॉम का मतलब रोकना होता है, फ्रॉम प्रिपरेशन है तो आईएनजी है, एंड है तो ये पैरेललिज्म को सपोर्ट करेगा, लेफ्ट राइट दोनों चीज़ें सेम होंगी, जैसे यहाँ आईएनजी है तो यहाँ भी आईएनजी ही होगा, इस तरीके से आप इसको समझ सकते हैं। तो ये था दोस्तों आज का एडिटोरियल, और आपने काफ़ी सारी नई चीज़ें सीखी होगी इसमें। अब हमारी मुलाकात होगी मंडे को, मंडे टू फ्राइडे हम डिस्कस करते हैं एडिटोरियल। अब मंडे को मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू वेरी मच।